बिहार के मधुबनी जिले के राजनगर में 21 वर्षी यूवक का शब बरामद हुआ है। यूवक की माने ये इल्जाम लगाया है कि उसके बेटी की हत्या प्रेम प्रसंग के मामले में कर दी गई है। प्रेम कहानी आपने कई सुनी होगी। किसी का अंजाम अच्छा होता है तो किसी का बुरा। लेकिन जो एक इश्क का अंजाम हमारे सामने आया है उसमें एक यूवक की हत्या कर दी गई है। जिसकी माने ये बताया है कि उसका बेटा बीते 24 मार्च से ही गायब था और अब अचानक से उसका शव बरामद हुआ है। पुलिस फिलहाल इस पूरे मामले की च्छान बिन कर रही है। वह यूवक की मा का कहना है कि उसके बेटे की हत्या करने के बाद उसके शव को जाड़ी में फेक दिया गया। यहां तक की निर्मम तरीके से उसके चेहरे पर तिजाब भी डाला गया ताकि उसकी पहचान ना की जा सके। मधुबनी जिले की राजनगर ठाना छेत्र में मुख्य सड़क पर लोगों ने इस वक जाम लगा रखा है। बता दे कि सड़क के किनारे एक युवक का लाश बरामद हुआ है। मृतक की पहचान पहिरानपूर के घुरन कुमार महतो के पुत्र 21 वर्षिये अनील कुमार के रूप में हुई है उसके चेहरे पर तेजा भी डाला गया था। मृतक की मा ने प्रेम प्रसंग में युवक की हत्या का आरोप लगाया है। बताया जा रहा है कि मृतक 24 मार्च से ही गायब था जिसके बाद आज राजनगर के राटी मुख्य मार्च पर सड़क के किनारे जाड़ी सी उसके शब को बरामद किया गया। कुछ लोग जब खेत में काम करने गये थे तो उसी दौरान सड़क की किनारे उन्होंने शब को देखा था। इस घटना की जानकारी राजनगर थाना में दी गई। थाना पुलिस घटना सतल पर पहुँच कर शब को अपने कबजे में ले चुकी है और उसे पोस्मॉटम के लिए भेज दिया है। साथी आसपास के लोगों से पूछताच भी हो रही है। वह पुलिस ने इस मामले में एक कड़ी मशक्कक के बाद लोगों को फिलहाल सडक से हटा दिया है लेकिन रितग की माँ यहां मांग कर रही है कि उसके बेटे को इंसाफ मिले। सब्सक्राइब करें और यूट्यूब पे सब्सक्राइब करते बहुत बहुत शुक्रिया।